समान नागरिक संहिता को लेकर देश में हलचल बढ़ गई है। समान नागरिक संहिता को लेकर मुस्लिमों और हिंदुओं की अपनी अपनी चिंताएँ हैं। कई मुस्लिम नेताओं का कहना है कि सरकार ने UCC का मुद्दा मुसलमानों को टारगेट करने के लिए उठाया है। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि क्या समान नागरिक संहिता का असर सिर्फ मुसलमानों पर ही पड़ेगा? एक्सपर्ट्स का मानना है कि uniform civil code यानी UCC से सबसे ज्यादा प्रभावित मुस्लिम कम्युनिटी होगी। लेकिन इसमें कुछ बातें ऐसी भी हैं जिसकी वजह से तमाम हिंदू भी uniform civil code का विरोध कर रहे हैं। एक खतरा यह है कि हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली एक्ट खत्म हो जाएगी। हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली को इनकम टैक्स एक्ट 1961 के तहत टैक्स में छूट मिलती है। हिंदू लॉ के तहत हिंदू, सिख, बौद्ध और जैन अनडिवाइडेड फैमिली के दायरे में आते हैं। कुछ लोग आशंका जता रहे हैं कि uniform civil code लागू होने से हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली खत्म हो जाएगी। वहीं हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का सिस्टम मुस्लिम और ईसाई धर्मों में नहीं है। संयुक्त परिवार हिंदुओं का ही विशिष्ट सिस्टम है। अगर समान नागरिक संहिता से अनडिवाइडेड फैमिली खत्म की जाती है तो हिंदुओं पर भी इसका असर पड़ेगा। समान नागरिक संहिता से दूसरे धर्मों में शादी करने वाले कानून स्पेशल मैरिज एक्ट पर भी असर पड़ेगा। स्पेशल मैरिज एक्ट उन्नीस सौ चौवन देश में सिविल मैरिज या रजिस्टर्ड मैरिज के लिए बना कानून है। इस एक्ट के तहत किसी भी व्यक्ति को कुछ शर्तों के साथ किसी अन्य धर्म या जाति के व्यक्ति से शादी की इजाजत है। ये एक्ट दो अलग-अलग धर्मों और जातियों के लोगों को अपनी शादी को रजिस्टर्ड कराने के लिए बनाया गया है। इसमें की गई शादी एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट होती है। एक्सपर्ट्स का मानना है कि समान नागरिक संहिता आने के बाद स्पेशल मैरिज एक्ट को रिप्लेस कर दिया जाएगा। समान नागरिक संहिता से आदिवासी समुदाय में एक साथ एक से ज्यादा पत्नी रखने वाली प्रथा खत्म हो सकती है। अनुसूचित जनजातियां यानी एसटी उन समूहों की सरकारी लिस्ट है जो आमतौर पर जंगलों और पहाड़ी इलाकों में निवास करते हैं। भारत में 705 आदिवासी समुदाय हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार इनकी आबादी 10 करोड़ से ज्यादा है। यह भारत की कुल आबादी का 8% से ज्यादा है। आदिवासी समुदायों में एक मर्द एक साथ एक से अधिक महिलाओं से शादी या फिर एक महिला की एक से अधिक मर्द से शादी हो सकती है। ऐसे में समान नागरिक संहिता लागू होने से यह प्रथा खत्म हो सकती है। इसलिए राष्ट्रीय आदिवासी एकता परिषद 2016 में ही अपने रीति रिवाजों और धार्मिक प्रथाओं की सुरक्षा के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया था। पूर्वोत्तर के सभी राज्यों में जनजाति आबादी काफी ज्यादा है, इसलिए नॉर्थ ईस्ट में समान नागरिक संहिता के खिलाफ बड़ा आंदोलन हो सकता है।
समान नागरिक संहिता से दक्षिण भारत के हिंदू परिवारों में रिश्तेदारों के बीच होने वाली शादियां नहीं हो पाएंगी। तमिलनाडु में करीब 26 फीसदी लोग रिश्तेदारों में शादी करते हैं। 2015-16 के सरकारी आंकड़ों के मुताबिक तमिलनाडु में 10.5 फीसदी महिलाएं कजन मैरिज करती हैं। दक्षिण के दूसरे राज्यों में भी ऐसा देखने को मिलता है। बताया जा रहा है कि समान नागरिक संहिता आने से मुस्लिम अपने कजन से शादी नहीं कर पाएंगे। वैसे ही दक्षिण भारत के ये हिंदू परिवार भी ऐसी शादी नहीं कर पाएंगे। मोदी सरकार को समान नागरिक संहिता पर समाज के सभी वर्गों से संवाद करना चाहिए और संवाद के नतीजों के आधार पर ही समान नागरिक संहिता को देश में लागू करना चाहिए। Bureau report, Qvive network.